पति लोग घर के बाहर जाते हैं तो ये पत्नियां बाहर मेटनी शो देखने चली जाती हैं इससे पहले कि वो लोग वापस आजा है अपने अपनी हाला सिधार लो हाँ डेडी हाँ बेटी कहा थी टेरिस पे थी हाँ मम्मी किदर है मम्मी नौकरी पे गई है मम्मी यह मेरी अझली थी वह वह रुख ड़ारा किया वह भी नौकरी पे गई तेरी अंटी मेरी अंजनी किदर है अंटी नौकरी नौकरी काईगे कलते एक धर हमलग बराभग करेंगे एंक्यू थारा необходимо हाँ बस पकड़नी है रानी बेटी हुमवग कर लिया तुमने हुमवग भी हो गया डैडी भी आ गया बहुत गुस्से में है कब आया बस थोड़ी देर पले लेकिन आपकी ट्रेनिंग तो एक महीने के थी दो दिन में किस अरे यह क्या हो गया यह सब चोड़ो तुम नौकरी पर क्यों गई देखिए आप गुसा मत किजिए मेरी बात सुनिए मैं मुझे कुछ नहीं सुनना है तुम ची तरह से जानती हो तुम्हारा नौकरी करना मुझे पसंद नहीं फिर तुम नौकरी पे क्यो गई मजबूरी थी मजबूरी का नाम लेकर बनाओ एक और जूटी कहानी जूटी कहानी मैं नहीं बना रही हूँ, आपने बनाई है कमपनी की ट्रेनिंग और प्रमोशन का बहाना बना कर आप हैदरबाद चले गए और यहाँ, दूद वाला, पाव वाला, राशन वाला, मकान वाला सब के सब अपने खर्जा लेने के लिए हमारे गर्दन पे चड़ गए गली-गली में अपने लोगों से खर्ज ले रखे अरे, अपने ऑफिस के चपरासी तक को नहीं छोड़ा आपने उससे भी 25 सबार का खर्जा ले लिया आप जानते हैं घरा के उसने कितना बेज़त किया हमें और उसीने हमें बताया कि आपको नौकरी से भी निकाल दिया गया है हाथ में पैसा नहीं, घर में पती नहीं चारों तरफ से परेशानिया ऐसी हालत में नौकरी पे नहीं जाते तो और क्या करते हो मैंने ये नौकरी आपकी इज़द बचाने के लिए की है और अपना घर चलाने के लिए की है और बहुत मजबूरी में की है मैंने ये नौकरी मेरी नौकरी क्या चलीगी तुमने तो मुझे बिल्कुल नकाराब नहीं समझ लिया और मर्द बन कर खुद पकर ली नौकरी ऐसा क्यों सोचते हैं अगर पत्थी पे कभी कोई मुसिबत आ जाए तो क्या पत्नी उसका साथ नहीं दे सकती इसमें गलत क्या है गलत है सरासर गलत है मैंने यही सोचता कि मेरी पत्नी कभी नौकरी नहीं करेगी और हमेशा घर की चार दिवारी में रहेगी तो यह खयाल आपको रखना चाहिए कि आपकी नौकरी आपके हाथ से कभी न जाए और आपके घर की देहलीस पे कभी कोई खर्चदार ना आए और आपके घर की कभी कोई बेसती ना कर पाए सारी गल्दिया इसमें आपकी है अपके बूर में नहीं हूँ सिस्टर इसका खून कर डालूंगा और इसका ब्लेड ग्रू को पता लगाऊंगा किस जानवर का खून है इसके अंदर आज तुरे सुवे शेर को अपने बालों से जिज़ोड का उठाया है आज तरे को दुनिया साने उठाया ना तो भेरा नाम यह पूर तो रहा है अभी छोड़ यहार मेरे को तू अरे को बचे बड़ी आये मर्च दोर मर्दांगी की बाते करने अब में पत्नी के सामने एक सच बोलने की उकाद नहीं है तुमें अपू मेरे को मारती है इसको अरे रुको रुको अरे यह सारी की सारी आगो सामने रहने वाली जुम्री के लगाई हुई है उसकी बज़े से हमारा घर मेंदारी जंग बन गया है एक दिन मौका देखर इसके घर की ग्यास लिकरो और माची जला के फिंग दो हम किसी के भैकावे में नहीं आए हैं आप और मॊच्चे सरो फेले पर भीक मांगते हुति है मुंडी काटे रदूगा पेठ काट रदूगा कुझले काट के पेखोगे काटो काटो मैं भी देखती हूं काटो सिस्तार एक मिनिट तुम सारा कर्जा चुका दो हम नौकरी छोड़ देंगे यू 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 दो महीने में सारा कर्जा चुका देंगे जी चुक्या बजाने से कर्जा नहीं चुकेगा करके दिखाओ दो महीने में ओहो पती को चैलेंज क अच्छा, देख लेना, बज्दी की बात ना मान कर जो तुम नौकरी कर रही हो ना, एक दिन तुम खुद पच्छता होगी, और तुम्हे खुद हैसास होगा, कि हम सही थे और तुम घलत, और अगर तुम्हे पच्छतावा नहीं हुआ, तो हम भी मर्द की उलाद नहीं एक दिन तुम भी नहीं पच्छताए, और तुम्हे भी यह एसास नहीं हुआ, कि तुम घलत थे और हम सही, तो हम भी भारती एनारी नहीं, हम भी साबित कर देंगे, कि हम भी बहुत कुछ करके दिखा सकती हैं, देख लेंगे, हाँ हाँ, देख लेना, देख लेना, देख ले हुआ है है ए ए अ अ पर क्यों गिरती है यह अ अ नेन काराब और यह अरे मैं थोड़ी कर रहे हूं पीछे से आरा है दक्का मैं क्या करूं वो एडिए पीछे से दक्का दे रहा है कौन वह है अब भी उसको सीधा करती हुए उसको लेडिश्ट्च की जरुरत है जब से इन लोग ने नौकरी पकड़ी है हमारा घर इनके लिए गेस्ट आउस बन गया है आती है खाती है और चली जाती है डैडी कल मैथेमेटिक्स का एक्जाम है थोड़ा पढ़ाओ ना मैथ्स बेटी मैं थोड़ा बिजी हूँ जब मम्मी आएंगी न तब पढ़ाएंगी डैडी मम्मी तो सुबह से शाम तक नौकरी करती है आपको तो कोई कामधंदा भी नहीं है यह बेटी यह तुमसे किस ने का कि हमें कोई कामधंदा नहीं है ममी ने ममी ने अब बच्चों की नजरों में इजट को खत्रा किया हुआ है बड़ी प्लानिंग के साथ इजट की वाट लगाई जारी है दाड़ी डैड़ी तरी चग्जी काहे रे चिच्छी कर काये आप दो अबे ओ चलते फिर ते नंगे चल उदर जा अइसे जातना यार यार ज आबार स्मसवान वाट फेंके बात बैदो तरी चाहों चुर् हम टडित इतायों मुझे क्या भूजिं अबे यार यार बच्छों को बहुत भूझ लगे यार क्या है अगर ये भी खाने बीने के खर्च हो गए तो कल सुबहे सिग्रेट और माचिस के लिए बीजों के सामने हाथ पहलाना पड़ेगा तो फिर क्या होगा इसलिए मैं कहता हूं कि क्या कहता है अरे खामुशी से दर्वाजा बंद करके खाना पकाएंगे पैसे बचाएंगे फंट कुकिंग कर रहे हैं क्या बात है हमारे नौकरी मिलने के एक हफ्ते बाद ये लोग इतने बदल गए अरे वा उसमे ऐसा है ने हम लोग कामाने को जाते तो वो लोग भी सरमाते होंगे न भुकाट में खानने को चलो देखते यार चावज में पाने डालों या पाने में अच्छा तो आप लोगों की नजरों में हम कुटों से भी गए गुजर रहे हैं अच्छा तो चुपके चुपके हमारी बात सुनी जा रही थी हां हां सुनले आम लोग ने तुम कितने कुटे टाइप के आदमियों ने वह मालूँ पड़ गया ये मूँ बंद करने तब मू में जा रहे थे तो एक बदमास आदमी ने मुझे देख के इस से आख मारी उसको मैं ठीका ने पर लाई ना इसलिए अम लोग देर होगी अच्छा इदर है क्या है अपनी सड़िवी रोमेंटिक लाइफ के सर पर हाथ रखके कसम खा क्या उसने सत्मु तरे चेरे पर ते क्य और आख मारी हां आख मारी अब हराम खोर साले कमीने शीरा के ले तो पंदरा साल पहले आख क्यों नहीं भारती कम साब ये मुसिबत तो मेरे जले ने पड़ती क्या मुला और इक बात ध्यान से सुन लो प्रदों को और से खिच किच करने का टाइम नहीं है तुम से किच और वारे पास भी टाइम नहीं है। यह क्या है आतमे ? इसा एसा कर रहे हो ? यह चावल यह चावल हाँ यह चावल नहीं है यह कॉण की है यह आतमी खाय गाल है तो पेड़ पर गॉड़ बो जाए और यह क्या है ? यह ? सबजी बनाने का देल मिस्टर, यह तेल नहीं है, कैस्टरॉयल है, एरंडी का तेल, इसे सबजी में डाल के बनाओगे ना, तो लूज मोशन हो जाएंगे, समझे? यह तो हन्रिट पसंद नमक होगा, गैरेंटी के साथ, हन्रिट पसंद नमक, चूहे मारने का सफेद पाउडर है, खाओगे ना, तो सीधे, उपर, मारेगा क्यों, ए इसको खिला, आ तो, सुनो, औरतों का काम, औरतों को करने दो, हाँ, मुर्दों के मसका रोग नहीं है, यह, समझे, समझे, समझे,